जोनों काम हजार सैसे दोगे? सैसे दोगे? सैसे दोगे तोर कैसे दोगे? यह है सोनागाची लोगों की भासा में रख एक्टेरिया से भी पुराने हूगली नदी के तड़ पर बसे कोलकता शहर की कई चीजे खास है जैसे रस्गूला, हिलसा मचली, गीत संगीत, फिल्म, करांती, हस्तिया, बहुत सारी चीजे लेकिन कोलकता से जुड़ी एक और चीज भी वहमस है जिसका नाम लोग दबी जुबान से लेते हैं जी हाँ, ये नाम है सोनागाची दबी जुबान से इसलिए क्योंकि सोनागाची इरिया है सोनागाची में एशिया का सबसे बड़ा इश्यापार का केंदर है एक अनुमान के अनुसार दस अजार से ज़्यादा वरकर्स यहां काम करती है हर उम्र, हर खेतर और धर्म की लड़किया यहां उस धंदे से जुड़ी हुई है जिसकी चर्चा करते हुए हमारा समाज मूँ बिचकाता है लेकिन फिर भी इस इलाके की मौजूदगी को लेकर सरकार और शाषन में एक तरह की स्विकरती है इन्हें यहां से कोई नहीं हटा सकता और इसलिए यह 32 सालों से यहां मौजूद है उत्तरी कोलकाता के शोबा बाजार के नजदी कि स्विक चितरंजन एवेन्यू में मौजूद इलाके को लोग कई सो सालों से सोनागाची के नाम से जानते आए सोनागाची यानि सोने का पेड़ जैसा की नाम से ही पता चलता है सोनागाची यानि सोने का पेड़ आखिरकार इस इलाके का नाम सोनागाची कैसे पढ़ा तो क्या इस इलाके में सोने के पैट जैसा कुछ है दरअसल ये कहा जाता है कि एसिया के सबसे बड़े भीट का नाम एक मुस्लिम वली यानि संत के नाम पर पढ़ा है चलिए आपको फ्लेस बेक में लेकर चलते हैं तीन सो साल पहले का समय तब कलकता नया नया बसा था फूगली नदी के पूरवी किनारे पर इस्तित ये क्षेतर व्यापार का फलता फूल तक केंदर था इतिहासकार पीटी नयर की किताब A History of Calcutta's Street के हवाले से इंडियन एक्सप्रेस सोनागाची की कहानी बताते वे लिखता है कि इस इलाके में सनाउला नाम का एक खूंका डकेट अपनी मा के साथ रहा करता था कुछ दिन बाद उस डकेट की मौत हो गई एक दिन सनाउला की रोती हुई मा ने अपनी जोपडी से एक आवाज सुनी जोपडी से आवाज आ रही थी कि मा तुम मत रो मैं एक गाजी बन गया हूँ इस तरह निकला सनाउला से सोनागाची का नाम जल्दी ही ये बात आसपार्स फैलने लगी और उस जोपडी में लोग पहुशने लगे और इबादत करने लगे यहां आकर कतित रूप से लोग अपनी बिमारियों से चंगे होने लगे कहते हैं कि लोगों को यहां रूहानी एहसास होता था इसलिए नायर कहते हैं कि सनाउला की मा ने अपने बेटे की याद में यहां एक सुन्दर मस्जित बनवा दी इसे सोनागाजी की मस्जित के नाम से जाना जाने लगा कुछ दिन बार सनाउला की मा की मोत हो गई इसके बाद इस मस्जिद की देख बाल करने वाला कोई नहीं रहा और दीरे-दीरे लंबे कालखंड के बाद ये मस्जिद पूरी तरह से गायब हो गई इस मस्जिद की वज़े से पडोस के इलाकों का नाम मस्जिद बाडी पड़ा जबकि सन्नाउला गाजी बदलकर सोनागाजी हुआ और दीरे दीरे सोनागाची हो गया कैसे पनपा सोनागाची में इंडियन एक्सप्रेक्स की रिपोर्ट के अनुसार सोनागाची ओल्ड पिल्ग्रिम रोड पर इस्तित है इसल्ब रविंद्र सारणी के नाम से जना जाता है यह इलाका बड़े बाजारों का केंद्र रहे हैं अंग्रेजों के यह आने से पहले भी व्यावसाई गतिविदिया होती थी व्यावशाज से आते थे यहां मजदूर काम करते थे और लोगों की भीड जमा होती थी पत्रकार मली कहती है कि किसी भी जगह पर जब बड़ी संक्या में व्यापारी और सेलानी आते हैं जहां रूपिया पेसा माल असबाब पैदा होता है जो व्यवसाय का बड़ा केंदर होता है वहार एरिया का पनपना बहुत सहज है कभी सोनागा जी के व्यापार को नामी बंगाली परिवार चलाते थे आज इन जरजर को किराय पर दिया जाता है यहां आज भी संनाउला की दरगा मौजूद है यह कई बार टूटी और इसकी कई बार मरमत की गई दूरभाग्यवास इस दरगा पर संनाउला की मोद की तारिक नहीं का हमारा आज का यह एपिसोड हमें कॉमेंट में जरूर बताए और ऐसी ही और इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले